antas yog में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम स्टमक प्रॉब्लम से रिलेटेड ऐसे योगासन बताएंगे जिससे आपकी पाचन शक्ति बढ़ेगी और शरीर रहेगा तंदुरुस्त। ध्यान रहे, अगर आपको आपके मनपसंद का खाना मिल जाता है तो कभी-कभी आप भूख से भी ज़्यादा खाना खा लेते हैं, जिससे आप ओवर ईटिंग के शिकार हो जाते हैं। ओवर ईटिंग से आपका वज़न तो बढ़ता ही है, बल्कि आपको कई दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इससे शरीर के कई हिस्सों को भी नुकसान पहुंचता है, जैसे गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन, ये सब स्टमक प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। कई लोग स्ट्रेस में आकर खूब सारा स्नैक्स खा लेते हैं और कई लोगों को खाना बहुत पसंद होता है तो इसलिए ओवर ईटिंग कर लेते हैं। लेकिन ध्यान रहे, भोजन हमेशा उतना ही खाना चाहिए जितनी आपकी बॉडी आसानी से हजम कर सके। इसके लिए पहला टिप, भूख रख कर खाएं, भूख लगने पर खाएं। और सामने जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, उसके बाद ये 3 घंटे बाद ये वर्कआउट करें। दोनों हाथ बिल्कुल स्ट्रेट शोल्डर लेवल में, सांस को भरते हुए बार बार स्टमक एरिया को उठाएं 8 से 10 बार। सेकंड वर्कआउट, दोनों हाथ सिर के पीछे रखते हुए गहरा सांस भरते हुए लोअर बॉडी को उठाइए, बार बार दोनों पैरों को मिलाइए 10 to 20 times. वास्तविकता तो यह है कि ओवर ईटिंग करने से कई हेल्थ से जुड़ी समस्याएं हो जा सकती हैं, जैसे डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर आदि। सामान्य तौर पर लोग यह भूल ही जाते हैं कि अधिक वजन बहुत सी दूसरी परेशानियों को जन्म दे सकता है। उसके लिए थर्ड वर्कआउट, घुटने के बल आ जाएं, दोनों कोहनियां ज़मीन पर, सांस को भरते हुए पैर को मैक्सिमम उठाइए और दोनों तरफ लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, दोनों तरफ से 20-20 टाइम्स। अगर आप एक्चुअल में ओवर ईटिंग से बचना चाहते हैं तो आज से ही एक टिप स्टार्ट कीजिए। हमेशा छोटी प्लेट में खाएं, इससे कभी नहीं होगी ओवर ईटिंग। ये ज़्यादा भरी हुई दिखती है। दूसरा, दिमाग को ज़्यादा खाने का सिग्नल मिलता है और कम खाया जाता है। इस टिप को रेगुलर फॉलो करने से न केवल ओवर ईटिंग से बचा जा सकता है, बल्कि कई प्रकार की हेल्थ प्रॉब्लम्स को अवॉइड किया जा सकता है और साथ ही साथ अपने वज़न को भी आप आसानी से रिड्यूस कर सकते हैं। दूसरा महत्वपूर्ण टिप ओवर ईटिंग से बचने के लिए जो बहुत ईजी है, ध्यान रहे, खाना खाने से थोड़ी देर पहले आप एक गिलास भरकर पानी पिएं, इससे भी आप कम खाना खा पाएंगे। नेक्स्ट बहुत ही important tip, protein rich diet breakfast में लेने से पेट ज़्यादा देर तक भरा हुआ महसूस होता है। इससे आप दिन भर कुछ ना कुछ खाते रहने की आदत पर आपका कंट्रोल होगा और आपकी कैलोरीज कंट्रोल ऑटोमेटिकली होंगी।
नेक्स्ट, कोशिश करें अपने आप को स्नैक्स की पहुंच से बहुत दूर रखें, क्योंकि आंखों के सामने फूड रहने से बार बार खाने की इच्छा होती है। लास्ट टिप है, खाने को अच्छी तरह धीरे धीरे चबाकर खाएं। अच्छी तरह चबाकर खाने से पेट भरने का एहसास जल्दी होता है और ज़्यादा खाना नहीं खाया जाता, इसलिए कोशिश करें भोजन को 32 टाइम्स ज़रूर चबाएं। अंत में एक बात और, यदि आप वाकई वेट रिड्यूस करना चाहते हैं या फिट रहना चाहते हैं तो आप अपनी कैलोरीज का हिसाब रखें। जब भी आप कुछ खाएं उसे किसी डायरी में लिखने से आपको पता रहेगा कि आपने कितनी कैलोरीज ली है। अगर आप किसी भी तरह की पेट की समस्या से बचना चाहते हैं तो सबसे पहला कदम जो आप उठाएं, अपने फ्रिज और अलमीरा में रहने वाले सारे कबाड़ को फेंक दीजिए और इनकी जगह फ्रेश वेजिटेबल्स और फ्रूट्स को यूज़ करें। इन सभी टिप्स के साथ साथ जैसा कि आप सामने वीडियो में देख रहे हैं, 20 मिनट्स ये वर्कआउट ज़रूर करें। देखते रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए।
सेहत के सुखों का दीपक चारों दिशा जले।
शक्ति स्वास्थ्य के सुख की पवन ये चारों ओर चले।
सेहत के सुखों का दीपक चारों दिशा जले।
शक्ति स्वास्थ्य के सुख की पवन ये चारों ओर चले।
आओ योग के संग चले, आओ योग के संग चले, चलो योग के संग चले, आओ योग के संग चले।